राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Nitin Deol में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे गेहूं की एक उन्नतशील वैरायटी के बारे में, उन्नतशील किस्म के बारे में। इस किस्म के बारे में कंप्लीट जानकारी यहां पर मैं आपको देने वाला हूं। किस्म का नाम क्या है, पकने की अवधि कितनी है, बीज दर क्या है, कौन-कौन से रोग लगते हैं, कौन-कौन से राज्यों में आप जो हैं इसकी बुआई कर सकते हैं, साथ ही साथ पौधे की ऊंचाई क्या रहने वाली है, इसके साथ साथ के समय उत्पादन क्या रहेगा, कितने पानी की आवश्यकता पड़ती है, बुआई का सही समय क्या है, कितने तरह के रोग इसके अंदर देखने को मिलेंगे। ए टू जेड कंप्लीट जानकारी की ये वीडियो मैं किसान भाइयों आपके लिए लेकर के आया हूं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें जिससे कि आपको एक सही और अच्छी जानकारी मिल सके। यदि इस किस्म की पकने की अवधि की मैं बात करूं तो लगभग किसान भाइयों 115 से लेके 125 दिन के अंदर ये किस्म आपकी पक करके तैयार हो जाती है। बीज दर की बात करूं तो 40 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यदि आप बीज का चयन करते हैं तो ये किस्म आपको बहुत ही शानदार पैदावार निकाल करके देती है। बात कर लेते हैं रोगों की, तो रोगों के प्रति काफ़ी ज़्यादा सहनशील है और रोग इस किस्म के अंदर आपको काफ़ी कम किसान भाइयों देखने को मिलेंगे। इस किस्म का नाम है किसान भाइयों करण वंदना DBW 187। इस किस्म का चयन बहुत सारे किसान भाइयों ने लास्ट ईयर भी किया था, उससे पिछले वर्ष भी किया था और बहुत ही अच्छी पैदावार ये किस्म आपको निकाल करके दे रही है। अब बात करते हैं कौन-कौन से राज्यों में हम इसकी बुआई कर सकते हैं। तो इसकी बुआई हम पंजाब में कर सकते हैं, हरियाणा में कर सकते हैं, उत्तर प्रदेश में कर सकते हैं, गुजरात में कर सकते हैं, बिहार में कर सकते हैं, असम में कर सकते हैं, पश्चिम बंगाल में भी किसान भाइयों आप इसकी बुआई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी पैदावारी आपको निकाल करके दे सकती है। अब बात कर लेते हैं पौधे की ऊंचाई की, तो इसके पौधे की जो ऊंचाई है वो 100 सेंटीमीटर के आसपास किसान भाइयों आपको देखने को मिल जाएगी। यह गेहूं कम लंबाई होने के कारण, कम लंबी होने की वजह से किसान भाइयों आसानी के साथ नीचे नहीं गिरती है। बात कर लेता हूं इसके उत्पादन की, तो इस किस्म ने किसान भाइयों को 28 से लेके 30 कुंटल प्रति एकड़ तक का उत्पादन आसानी के साथ निकाल करके दिया है। यदि आप समय रहते फंगीसाइड और कीटनाशक का उपयोग कर लेते हैं और अपनी फसल को फंगस से और कीटों से बचा करके चलते हैं तो आपकी फसल आपको बहुत ही अच्छी पैदावार किसान भाइयों निकाल करके दे सकती है। बात कर लेते हैं सिंचाई की कि कितने सिंचाई की आवश्यकता इस किस्म को पड़ने वाली है। तो किसान भाइयों 3 सिंचाई यदि आप इस किस्म की कर देते हैं तो 3 सिंचाइयों में ये आपको बहुत ही अच्छी पैदावार किसान भाइयों निकाल करके दे सकती है। बात करें बुआई की कि बुआई करने का बिल्कुल सही और उपयुक्त समय इसका क्या है, तो 1 नवंबर से लेकर के 10 दिसंबर तक यदि आप इसकी बुआई करेंगे तो ये आपको अच्छी पैदावार, अच्छा उत्पादन निकाल करके किसान भाइयों दे सकती है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं।